हेलो दोस्तों, आज मैं आपको पंजाबी राजमा करी और जीरा राइस बनाना बताऊंगी। दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत टेस्टी लगेगा। आप अपनी राजमा को चपाती, नान, पराठों के साथ भी खा सकते हैं। मैंने आज जीरा राइस के साथ इसका कॉम्बिनेशन किया है। आप इसको बनाइए, बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगी। आप फटाफट इसको बना लेंगे। अगर दोस्तों आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। कुछ समझ में नहीं आया दोस्तों तो भी कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं उसका आंसर ज़रूर करूंगी। आइए हम इसको फटाफट बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं जीरा राइस बनाऊंगी। इसके लिए मैंने अपने सादा चावल जो सोना मसूरी हैं एक कटोरी लिए हैं। इन्हें अच्छे से धो के पानी में एक घंटा भिगा लिया। दोस्तों अगर नहीं भिगा पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, साफ़ अच्छे से कर लीजिए। एक प्याज है जिसे मैंने मीडियम साइज़ में काट लिया है। बहुत सारा हरा धनिया है दोस्तों जो हमारे जीरा राइस को बहुत अच्छी खुशबू दो देगा। दो हरी मिर्चें जिन्हें लंबा काट लिया है और थोड़ा सा करी पत्ता है। अब सबसे पहले दोस्तों हम अपना कुकर लेंगे। उसमें मैंने सिर्फ एक छोटा चम्मच तेल डाला है, ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे दोस्तों। उसमें मैंने अपना जीरा डाल दिया है। दोस्तों इसमें थोड़ा ज़ीरा कच्चा डालेंगे, थोड़ा ज़ीरा तेल में डालेंगे। अब मैंने इसमें अपनी हरी मिर्ची डाल दी है। हरी मिर्ची डालने के बाद दोस्तों मैंने इसमें अपना करी पत्ता डाला है। करी पत्ता डालने के बाद दोस्तों हम इसमें अपनी प्याज डाल देंगे और साथ में ही मैंने थोड़ा सा जीरा और डाल दिया जो कच्चा है, इसे हमें तेल में नहीं डालना है जैसा आपको दिखाई दे रहा है। अब इसके बाद दोस्तों मैंने अपना हरा धनिया डाल दिया है। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से थोड़ा सा तेल में सौटे कर लेंगे, जस्ट एक थर्टी सेकेंड्स के लिए, ट्वेंटी सेकेंड्स के लिए। स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक डाल देंगे। और दोस्तों मैंने इसमें डेढ़ गिलास पानी डाला है। नमक थोड़ा हम कम डालेंगे क्योंकि हम इसके साथ राजमा बना रहे हैं तो उसमें भी नमक रहेगा। दोस्तों जब पानी में उबाल आ जाए, जैसा मैं हमेशा बताती हूँ, पानी में उबाल आने के बाद आप इसमें अपने चावल डाल दीजिए। फिर से जब उबाल आ जाए फिर एक चम्मच की सहायता से अच्छे से मिलाइए, फिर उसके बाद कुकर बंद कीजिए। इससे क्या होगा दोस्तों, हमारा जो मसाला है वो ऊपर नहीं आता है, अच्छे से पूरे पुलाव में फ्लेवर आ जाता है। हमने सीटी लगा दी है, एक सीटी के बाद मेरे जीरा राइस तैयार हो जाएंगे। अब दोस्तों हम अपनी राजमा की तैयारी करते हैं। मैंने रात में ही राजमा भिगा दिए थे, इन्हें मैंने चार सीटी दे लिया है, थोड़ा सा नमक और हल्दी के साथ में, और इन्हें अलग कर लिया है। दोस्तों मैंने इसका पानी नहीं फेंका है, ये हमारे राजमा जो है वो उबले हुए तैयार है। एक टमाटर का पेस्ट है, एक प्याज का पेस्ट है दोस्तों, और दो टमाटर का पेस्ट है ये। इसमें जो है दोस्तों प्याज जो है वो पेस्ट करके डालेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। दो टमाटर की प्यूरी, एक टमाटर, ये थोड़ा सा हरा धनिया है जिसे मैंने काट के रख लिया है। और इसमें दोस्तों मेरे साधारण मसाले स्पेशल है दोस्तों, इसमें मेरा गरम मसाला। आप चाहे तो बाजार का कोई भी रेडीमेड राजमा मसाला डाल दीजिए, मैंने इसमें अपना गरम मसाला डाला है। कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लेके अदरक, हरी मिर्ची, लहसुन का पेस्ट, जीरा और थोड़ी सी आधा चम्मच सौंफ डाली है दोस्तों। उसके बाद मैंने इसमें अपनी पिसी हुई जो प्याज थी वो डाल दी है। तेल का उपयोग थोड़ा कम किया है दोस्तों क्योंकि हमारे जीरे राइस में भी थोड़ा तेल है। प्याज को अच्छे से भूनेंगे, मीडियम फ्लेम है, लगभग एक मिनट में प्याज जो अपना रंग चेंज कर देगी। इसके बाद मैंने थोड़ी सी हल्दी डाली है। आप अपनी ग्रे सब्जी कितना है उसके हिसाब से डाल लीजिए। थोड़ा सा सूखा धनिया डाला है।
थोड़ी सी लाल मिर्च डाली है, क्योंकि हमने हरी मिर्च जो है दोस्तों अदरक, हरी मिर्ची, लहसुन के पेस्ट में डाली है। और ये आधा चम्मच मेरा गरम मसाला है दोस्तों, इसकी रेसिपी आपको मेरे पेज पर आराम से मिल जाएगी। थोड़ा सा नमक डाला है, क्योंकि जो हमारे राजमा है उनमें भी हमने नमक डाला था। अब अच्छे से इसको मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए हम अपने मसाले को भून लेंगे। दोस्तों, मसाला भूनने के बाद में थोड़ा सा मेरा टमाटो का और बच गया था प्यूरी, वो भी मैंने इसमें अच्छे से डाल दी है। थोड़ा टमाटर खट्टे नहीं लग रहे थे, इसीलिए मैंने इसमें और डाली है। आप इस तरह आपके टमाटर अगर ज़्यादा खट्टे हैं तो कोई बात नहीं, वरना आपका तीन से चार टमाटर में काम हो जाएगा। अच्छे से मिक्स करके अपने मसाले को भून लीजिए। जब मसाला थोड़ा थोड़ा तेल लगे, खुशबू आने लग आपको लगे कि वो अच्छे से भुन गया, उसके बाद मैंने हरा धनिया डाल दिया। दोस्तों, हरा धनिया पहले डालने से क्या होता है कि वो अच्छे से गल जाता है और उसकी खुशबू आने लगती है। मसाला भुनने के बाद मैंने इसमें अपने राजमा डाल दिए। अच्छे से दोस्तों दोनों को मिक्स कर लिया। और जो राजमा का पानी था, हम अब जितना हमको गाढ़ा चाहिए वही राजमा का पानी हम इसमें यूज़ कर लेंगे। हमें अलग से पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैंने अपना उबले हुए राजमा वाला पानी इसमें डाल लिया। दोस्तों, नमक इसमें था, इसीलिए आप नमक का ध्यान रखिए। पंद्रह मिनट के लिए मैंने एकदम सिंपल कढ़ाई को ढक दिया है, जिससे राजमा के अंदर अच्छे से मसाला चला जाए। दोस्तों, अच्छे से उबाल आ गया है, हमें जितना गाढ़ा चाहिए उतनी गाढ़ी हमारी राजमा तैयार हो चुकी है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। आप मेरा गरम मसाला जो है उसकी रेसिपी मेरे पेज पर देखकर गरम मसाला बना लीजिए। वो मेरा गरम मसाला बहुत स्पेशल है, मैं उसको एवरीडे गरम मसाला बोलती हूँ, जो हम रोज़ यूज़ कर सकते हैं। हमारा राजमा और जीरा राइस तैयार है दोस्तों। इस राजमा को आप चपाती के साथ भी खा सकते हैं, जीरा राइस के साथ इस तरह बना के खा के देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। दोस्तों, आपको अगर मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगी हैं तो मुझे ज़रूर बताइए। अगर आप मुझे बताएँगे तो मुझे प्रोत्साहन मिलेगा। और अगर आपको मुझसे कोई और जानकारी चाहिए, कोई स्पेशल डिश की जानकारी चाहिए तो आप मुझे वो भी बताइए। Thank you.